वेल्कम बैक टू मैडी कोको तो सबसे पहले एक डाश कैम होता क्या है? अपकी बाइसिकल, मोटर साइकल या कार पर लगाई कैमरा होता है जो आपके पूरे सफर को रेकॉर्ड करेगा अगर सफर के दौरान कुछ हाथसा होता है जिससे आपकी वेहिकल को डामेज होता है तो वो विडियो इंशॉरंस क्लेम करने के लिए आपके काम आ सकता है तो कार के लिए तो मार्केट में डाश कैम अवेलिबल है पर साइकल के लिए कैसे बनाए? अगर अगर पीछे से किसी ने ढोका तो आपका बस गिरना रेकॉर्ड होगा पर पीछे का और पीछे का भी रेकॉर्ड करें अगर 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 मैं से ओन करता हूँ इस इस रह दे विडियो रेकॉर्ड बता देता हूँ तो जैसे आप देख सकते हो मैंने कामरा को हैंडल बार पर अटाच किया है अब अगर मैं इसे ओन करता हूँ this is how the video records मैं जहां कहां भी मूव करूँ यह मुझे विडियो से कट आउट नहीं करें लगा no matter where I am moving like you see I am always in the frame still here बस camera को मैं यहां पर लगाता और हैंडल बार पर नहीं लगाता reason यह देखना तो मैंने इस camera को हैंडल बार पर लगाया है and it can't see what's in the front, what's on the side, what's on the other side but it can't see पीठे क्या है because obviously I am the obstruction here so it's a good camera, it does the job बस इसे हैंडल बार पर लगाना गलत है इसे लिए इसे मैं लगाता हूँ underneath me तो अब अगर कोई सामने से ठोके, साइड से या पीछे से प्रूफ रहेगा पर generally regular camera को as a dash cam use करना मुश्किल होता है because depending on your memory card, video का recording कुछ time के बाद रुख जाता है luckily LG R105 में 1260x640 का lowest resolution का option है और मेरे 64GB class 10 memory card में ये recording सवा एक घंटा record कर पाया वो भी recording बंद हुआ क्योंके सवा घंटे के बाद इसका बाटरी खतम हो गया अगर आपके electric bicycle में USB charger है तो ये actually कही और जादा record कर सकता है और आपको 360 video देखने के लिए कोई भी additional software की ज़रूरत नहीं है computer में transfer करते ही VLC player इस format को play कर पाता है just make sure you have the latest version of the VLC unfortunately ये camera market में आपको मिलेगा नहीं क्योंकि ये काफी पुराना हो गया है और discontinue हो गया है but you shouldn't worry because इससे कही और जादा अच्छे 360 cameras आपको market में काफी आसानी से मिल जाएंगे और जाने से पहले अगर आप इसका night output देखना चाहते हो तो ये रहा आप clearly समझ सकते हो ये किन aspects में useful है और किन में नहीं so this was all I had to share with you about my DIY 360 degree dash cam if you enjoyed this video don't forget to let me know by hitting the like button also don't forget to subscribe so that you'll stay notified with the upcoming videos thank you so much for watching Maddy Coco I will see you in the next one goodbye